बात करते हैं मुहमद शमी की एडिलेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन मुहमद शमी जब गेंद बाजी करने उत्रे तो उनका एक जूता फटा हुआ था ऐसे में हर किसी के मन में यही सवाल था कि आखिर शमी फटा हुआ जूता पहन कर मैदान में क्यूं उत्रे तो चलिए इस रास का खुलासा कर देते हैं तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दें कि अगर आपको यह रास पसंद आए तो हमें कमेंट के में ज़रूर बताएं और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें तक हमारे लेटिस्ट अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए शुरू करते हैं अडिलेट टेस्ट में फटा जूता पहन कर क्यों उत्रे मोहमत शमी पूर्फ कंगारू खिलारी ने बताई वज़़ा भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच अडिलेट टेस्ट अडिया के तेज गेंदबास मोहमत शमी मैदान पर गेंदबाजी करने उत्रे तो एक खास कारण की वज़़से हर किसी की नजरें शमी पे आट की दरसल शमी इस मैश में फटा जूता पहन कर खेल रही हैं मैश के दौरान जब शमी के जूते पर कैमरा फोकस हुआ तो उनके बाएपर का जूता आगे से फटा हुआ था औस्ट्रेलिया के पूर्फ दिगज खिलारी एडम गिलक्रिस्ट, मार्क वॉं और शेन वॉन के कमेंटरी के दौरान इस बारे में बात करते हुए नजर आए शेन वॉन ने बताया कि मुहमत शमी का हाई आर्म एक्षन है इसके चलते जब अपने एक्षन के दौरान वो बॉल को रिलीस करते हैं तो लैंडिंग के वक्त बाएपर का अंगूठा जूते के अंदरूनी फ्रंट हिस्से से टकराता है और इससे गेंदबाजी करने में दिक्कतें आ सकती है वॉन के मुताबिक इससे बचने के लिए ही शमी क एक जूते में छेद देखा जा सकता है ताकि उनके बाएपर के अंगूठे को स्पेस मिल सके हलाकि उन्होंने जोग करते हुए कहा कि शमी बलेबाजी के दौरान फटा जूता नहीं पहनेंगे क्योंकि आस्ट्रेलिया के तेज केंदबाजी यॉरकर बॉल से उनके हालातों को मुश्किल बना सकते हैं यसी ही और भी कई खबरों को सबसे पहले पाने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ